आज 22 जनवरी है। आज दिन है बहुत खास, क्योंकि आज खत्म हुआ है कलयुग का वनवास। रथ लेकर प्रभु का हनुमान आए हैं, अयोध्या में श्री राम आए हैं। जय श्री राम। रामलला की एक झलक पाने को, उनके दर्शन को दुनिया भर की मशहूर हस्तियां इस वक्त अयोध्या पहुंच चुकी हैं। आपको बता दें, पांच से सात हजार बड़ी नामचीन हस्तियों को इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए आमंत्रित किया गया। हम आपको ये भी बता दें कि इस कार्यक्रम के लिए भारतीय cricket जगत से भी न सिर्फ मौजूदा बल्कि पूर्व दिग्गजों को भी आमंत्रित किया गया। तो अब चलिए आपको बताते हैं रामलला की मूर्ति के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में कौन-कौन से क्रिकेटर शिरकत करने वाले हैं। वैसे आपको जानकर हैरानी होगी कि 25 जनवरी से इंग्लैंड के खिलाफ होने वाली टेस्ट सीरीज में हिस्सा लेने वाले क्रिकेटर्स भी इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए अयोध्या पहुंच चुके हैं। तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है महेंद्र सिंह धोनी का, सचिन तेंदुलकर, इसके बाद भारतीय कप्तान रोहित शर्मा और फिर रन मशीन Virat Kohli, इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी वर्ल्ड कप विजेता Kapil Dev, little master Sunil Gavaskar, Anil Kumble, Virender Sehwag, R Ashwin, Venkatesh Prasad, भारतीय टीम के मौजूदा हेड कोच राहुल द्रविड़, रविंद्र जडेजा, इसके अलावा महिला क्रिकेटर्स में मिताली राज। हालांकि अब तक इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि इनमें से कौन-कौन से खिलाड़ी प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में पहुंच रहे हैं, लेकिन हम आपको ये भी बता दें कि इंडिया के कई ऐसे क्रिकेटर पहले ही अयोध्या पहुंच चुके हैं। इस लिस्ट में सचिन तेंदुलकर, Virat Kohli, वेंकटेश प्रसाद, रविंद्र जडेजा और अनिल कुंबले का नाम शामिल है। जी हाँ, यही वो खिलाड़ी हैं जो पहले से ही रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के लिए अयोध्या पहुंच चुके हैं और इनकी तस्वीरें भी अयोध्या पहुंचने की सोशल मीडिया पर इस वक्त तेजी से वायरल हो रही हैं। आपको ये भी बता दें कि अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह में अनिल कुंबले ने मीडिया से बातचीत भी करी। श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर अनिल कुंबले ने कहा, यह अद्भुत अवसर है, मैं इसका हिस्सा बनकर धन्य हूँ। यह हमारे लिए बहुत मायने रखता है। हम अयोध्या आते रहेंगे। अयोध्या की ये मेरी पहली यात्रा है। मुझे उम्मीद है कि हम भगवान के आशीर्वाद के लिए यहाँ आते रहेंगे। देखा जाए तो आज पूरा देश राममय हो गया है। हर तरफ दिवाली वाला माहौल है और हो भी क्यों ना, 500 साल का इंतजार जो खत्म हुआ है। वैसे आप किस तरीके से मना रहे हैं आज का खास दिन, हमें कमेंट में जरूर बताएं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। Cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें CRIC Informer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।